इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Pedicloryl Oral Solution मुख्य रूप से बच्चों में अनिद्रा जैसी स्थितियों के अल्पकालिक इलाज में दिया जाता है। यह नींद को प्रेरित करके चिकित्सा प्रक्रिया से पहले दर्द और चिंता को कम करने में भी मदद करता है। अपने बच्चे को Pedicloryl Oral Solution मुंह में दें, उसके सोने से पहले या तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार भोजन से पहले या बाद में दें। Pedicloryl Oral Solution की खुराक आपके बच्चे की स्वास्थ्य समस्या और इलाज की प्रतिक्रिया पर निर्भर करेगी। चूंकि Pedicloryl Oral Solution कई घंटों तक शरीर में एक्टिव रहता है, इसलिए आपका बच्चा अगले दिन भी सुस्ती का अनुभव कर सकता है। Pedicloryl Oral Solution के सेवन के बाद आपके बच्चे को जी मिचलाने जैसा या असहज महसूस हो सकता है। यदि आपके बच्चे औषधीय सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करते हैं तो अपने बच्चे को शांत होने के बाद एक और खुराक दें। हालांकि सुनिश्चित करें कि खुराक को दोगुना न करें। यदि आपके बच्चे को पहली खुराक लेने के बाद भी सोने में कठिनाई का अनुभव होता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श लें, या यदि आपका बच्चा रात में या सुबह जल्दी उठता है। सामान्य परिस्थितियों में अपने बच्चे को नियमित रूप से सुलाने के लिए Pedicloryl Oral Solution का उपयोग कभी न करें। इस दवा का उपयोग केवल तभी किया जाना चाहिए जब किसी बच्चे को एक चिकित्सा प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है जहां सडेशन की आवश्यकता होती है। यह दवा आमतौर पर अल्पकालिक उपयोग के लिए उपयुक्त है। इसे उच्च खुराक में या लंबे समय तक अवधि के लिए निर्भरता का कारण बन सकता है। इसके अलावा आपके बच्चे का शरीर इस दवा के लिए सहनशील हो सकता है, जिसके परिणामस्वरूप प्रभाव प्राप्त करने के लिए उच्च खुराक की आवश्यकता हो सकती है। दवा को अचानक न रोकें, भले ही आपका बच्चा सुधार के संकेत दिखाए जाने के रूप में अचानक वापसी के लक्षणों का कारण बन सकता है। इस दवा के सेवन से कुछ बच्चों में मामूली और अस्थायी साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इसमें मिचली आना, उल्टी, सुस्ती और मस्तिष्क और शारीरिक गतिविधियों के तालमेल में दिक्कत शामिल हैं। आमतौर पर ये साइड इफ़ेक्ट आपके बच्चे के शरीर के दवा के प्रति अनुकूलित होते ही ठीक हो जाते हैं। हालांकि यदि ये साइड इफ़ेक्ट लंबे समय तक बने रहते हैं या आपके बच्चे को परेशान करते हैं तो आपको बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। आपके बच्चे के डॉक्टर को आपके बच्चे के पूरे मेडिकल इतिहास की जानकारी होनी चाहिए, जिसमें पुरानी कोई एलर्जी, हृदय की समस्या, लिवर की खराबी और किडनी की खराबी शामिल है। यह आपके बच्चे के संपूर्ण इलाज की योजना बनाने में डॉक्टर का मार्गदर्शन करेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।